दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं A.G. Gardiner के बारे में, जो कि ऐसा प्रोस स्टाइलिस्ट और ऐसा essayist काफ़ी ज़्यादा लिटरेचर के फील्ड में फेमस रहे हैं। इनके बारे में आज दोस्तों हम लोग बात करेंगे और इनसे रिलेटेड जो एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है कि ऐसा इनके बारे में प्रोस स्टाइलिस्ट बताइए या फिर A.G. Gardiner के ऊपर कुछ लिखिए, write a short note on ऐसे A.G. Gardiner, okay, या फिर ऐसा essayist इन्होंने क्या नेम एंड फेम अर्न किया है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताइए। तो इसी चीज़ से रिलेटेड दोस्तों हम लोग इस लॉन्ग क्वेश्चन को कवर अप करने वाले हैं, ठीक है, आज के इस वीडियो में। और साथ ही साथ में बताते चलें कि आप सभी लोगों को पता होगा और अगर नहीं भी पता है तो मैं एक बार बता देता हूं कि इनका जो A.G. Gardiner का जो फुल नेम है वो है Alfred, A L F R E D, Alfred George Gardiner करके, ठीक है, J E O R G E, George Gardiner करके इनका ये फुल नेम है, ठीक है। इस तो इस चीज़ को आप सभी लोग ध्यान में रखें, याद रखें, क्योंकि हर जगह ज़्यादातर अधिकतर हम लोग A.G. Gardiner करके ही यूज़ करते हैं, लेकिन इनका फुल नेम भी याद रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो अभी हम लोग दोस्तों इनके जो भी आंसर है उससे रिलेटेड क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि क्या लिखा है, write a short note on A.G. Gardiner ऐसा प्रोस स्टाइलिस्ट और ऐसा फैमिलर essayist, मतलब कि essayist के बारे में और प्रोस स्टाइलिस्ट के बारे में इनके बारे में बताइए। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर एक जो भी लिटरेचर के फील्ड में राइटर वगैरह आए हैं उन सभी का कोई ना कोई एक पेन नेम होता है, ठीक है। पेन नेम, पेन नेम का मतलब कि जिससे हम लोग उनको जानते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जो भी A.G. Gardiner, इनको लिटरेचर के फील्ड में ऐसा अल्फा ऑफ द प्लॉ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग ये चीज़ क्वेश्चन में नोट डाउन कर देंगे तो जो भी रीडर होगा या फिर जो कोई भी एग्जामिनर वगैरह होगा, कॉपी जो भी चेक कर रहा होगा, तो उसके दिमाग में ये चीज़ तो अच्छी खासी आ जाएगी कि हाँ आप इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो स्टार्टिंग में कुछ अच्छे वर्ड्स और कुछ अच्छी चीज़ें लिखना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो the alpha of the plough के नाम से इनके इनके इनको हम जानते हैं A.G. Gardiner को, the alpha of the plough, ठीक है। इनका इनका ये पेन नेम और ऐसा निक नेम है लिटरेचर के फील्ड में, ठीक है। इसके बाद में फिर यहाँ पर आगे देखते हैं कि इन्होंने कई सारे, इनको ये एक तरीके के बहुत ही अच्छे राइटर हैं, वेल नोन राइटर हैं, और कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो कि जिसने लिटरेचर लिटरेचर के बारे में उसको जानता हो लेकिन A.G. Gardiner का नाम उसने ना सुना हो, ठीक है। तो ऐसा essayist, ऐसे इन्होंने काफ़ी सारे बहुत सारे एसेज लिखे अपने लिटरेचर के फील्ड में, बायोग्राफीज लिखी और साथ ही साथ में स्केचेस भी लिखे। स्केचेस का मतलब करेक्टर स्केचेस वगैरह जो भी होते हैं उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से लिखे हैं, ठीक है। तो इनको हम he is a well known writer of essays, biographies and sketches, ठीक है। स्केचेस का मतलब वही करेक्टर स्केचेस इन्होंने बहुत सारे अच्छे तरीके से लिखा है। फिर आगे देखिए, ये ऐसा जर्नलिस्ट भी इन्होंने नेम एंड फेम अर्न किया है। ऐसा जर्नलिस्ट भी ये काफ़ी आगे चलकर ये जर्नलिस्ट के तो वे भी काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए, ठीक है। तो ऐसा जर्नलिस्ट भी हम इनको जानते हैं, समझते हैं। उसके बाद में फिर देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि his essays appeared in a numbers of collections. जो इन्होंने इन जो ये ए जी गार्डनर हैं, ये इन्होंने ये बाकी सारी तो चीज़ थे, इन्होंने बायोग्राफीज भी लिखे, करेक्टर स्केचेस भी लिखे, ऐसा जर्नलिस्ट भी फेमस हुए, ठीक है। लेकिन जो इनके एसेज थे, ठीक है, ए जी गार्डनर को जो एसेज थे, एसेज, ठीक है, ये इन्हों इस इनके एसे की वजह से इनको बहुत ही अच्छे तरीके से इनको इनका बहुत ज़्यादा नेम एंड फेम है लिटरेचर के फील्ड में इनके एसे की वजह से, ठीक है। तो अ, इनके बहुत सारे collection, number of collection essays के बने हैं। जैसे कि यहाँ पर दो चार हम लोगों को एग्जाम्पल भी बताना ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट एक लिखा है पेबल्स ऑन द शोर, ठीक है, ये इनका बहुत ही ज़्यादा फेमस और आउटस्टैंडिंग सा एक एसे है जिसको हम लोग आगे चलकर कवर करेंगे, ठीक है। लीव्स इन द विंड और विंड्स फॉल करके इनके बहुत सारे ऐसे हैं। शायद फर्स्ट ईयर में भी हम लोगों ने एक, अ, एसे को इनका कवर अप किया हुआ है, ठीक है। BA part 1 में भी एक हम लोगों ने इसके एसे को कवर अप किया है। तो ये सारे इनके कुछ एसेज हैं, pebbles on shore, leaves in the in the wind और विंड्स फॉल, ठीक है। ये सारे इनके कुछ एसेज के नाम हैं जिनको आपको याद रखना चाहिए और जब भी कभी इस तरीके के क्वेश्चन आता है तो उन सभी को लिखना भी चाहिए, ठीक है। फिर आगे देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो ए जी गार्डनर हैं remain the editor of the Daily News. ऐसा इन्होंने दो, दोस्तों यहाँ पर इनके बारे में ये बताया गया कि ये डेली न्यूज़ जो एक तरीके का वो आता है, ठीक है, जो एक तरीके की जो छोटी सी पत्रिका वगैरह रहती है, तो उसके एडिटर भी रहे हैं और डेट भी लिखी है 1902 से 1919 के बीच में इनको ऐसा एडिटर इन्होंने डेली न्यूज़ में काम किया है, ठीक है। उसके बाद में ही ऑलवेज रोट, अ, फिलिस्टर्स प्रोज। फिलिस्टर्स का मतलब दोस्तों होता है कि बहुत ही ज़्यादा एक ऐसा प्रोज, हम मतलब कि उनको प्रोज के फील्ड में, लिटरेचर के फील्ड में बहुत ही ज़्यादा इनको, आ, हम लोग ए-, एक तरीके से इनका सम्मान करते हैं, ठीक है। इन्हों, क्योंकि ये हमेशा बहुत ही ज़्यादा एक ऐसा प्रोज दिखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फिलिस्टर्स होता है। फिलिस्टर्स का मतलब दोस्तों जो कि बहुत ही ज़्यादा सुख प्रदान करने वाला, और ऐसा लगता है इनके, इनको, इनको पढ़ करके कि जैसा कि ये लाइनें हमारे बारे में लिखी गई हैं। और साथ ही साथ में जब भी हम कभी इस तरीके के एसेस को पढ़ते हैं, ठीक है, इनके एसेस को पढ़ते हैं, तो हमारे आँखों के सामने भले ही वो नहीं चल रहा होता, लेकिन हमारे मन में कोई ना कोई इमेजिनेशन पावर हमारी जो होती है उससे हम, अ, साफ देख सकते हैं, साफ सोच सकते हैं, समझ सकते हैं कि जो भी ये बोल रहे हैं वो किस तरीके से चल रहा है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं। तो Gardiner's essays revealed the humours of Chaucer, मतलब कि जो चौसर का ह्यूमर है वो भी इनके एसेज में दिखाई पड़ता है, ठीक है। ब्रॉड आउट, जो शेक्सपियर का ब्रॉड आउटलुक है, ब्रॉड आउटलुक का मतलब क्या होता है? ब्रॉड आउटलुक का मतलब होता है दोस्तों कि गहराई से देखना, ठीक है, गहराई से देखना, जो शेक्सपियर जिस तरीके से इसे अपने प्रोज में लिखते थे उस तरीके से इनका ब्रॉड आउटलुक भी शेक्सपियर के जैसा दिखता है, ठीक है। और जो ये रिफॉर्मिंग जील है, जील का मतलब कि जो उत्साह है, ठीक है, तो ये भी हमको, तो जो उत्साह होता है वो भी डिकेंस के जैसा देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छी लाइन है, यहाँ पर से आप इसको देख सकते हैं कि जो भी चौसर के जैसा ह्यूमर, शेक्सपियर के जैसा ब्रॉड आउटलुक और डिकेंस के जैसा जील उत्साह देखने को इनके एसेज में मिलता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद में फिर देखिए आगे क्या लिखा हुआ है कि Gardiner's essays contain plain and simple and easy style. जो इनकी, इनके एसेज हैं बहुत ही ज़्यादा प्लेन, सिंपल और इजी स्टाइल्स में लिखे गए हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिंपल स्टाइल में लिखे गए हैं। His style is personal and informal. जो भी इन्होंने स्टाइल यूज़ करी है एसेज लिखने की बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है, एकदम ऐसा लगता है कि कोई भी पढ़ करके ऐसा समझ सकता है कि बहुत ही ज़्यादा इजी लैंग्वेज है, किसी को कोई भी परेशानी और कठिनाई भी नहीं होगी, और बहुत ज़्यादा एक इनफॉर्मल है। इनफॉर्मल का मतलब कि बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल वे में उसके ज़्यादा साज धज्जा और ऑर्नामेंट्स का यूज़ नहीं किया गया है, ठीक है, इनकी लैंग्वेज में। फिर यहाँ देखिए क्या लिखा है कि हिज टोन इज़ कन्वर्सेशनल. जो इनकी टोन है लिखने की, ये ऐसा कन्वर्सेशनल टोन में लिखते हैं। कन्वर्सेशनल का मतलब जैसे कि बातचीत करती हुई टोन में लिखते हैं, ठीक है। So it appeals to the reader very much, और जो कि, जो कि रीडर्स को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करती है और उसको अपील करती है, ठीक है, वेरी मच। जो कोई भी इनको पढ़ता होता है उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं इनके एसेज, ठीक है। अभी देखते हैं आगे चल। फिर दोस्तों आप यहाँ पर आगे देख सकते हैं कि जो ए जी गार्डनर हैं उनके अंदर सारी जो भी महान लोग हैं, महान मास्टर्स हैं, essayist, जैसे कि बहुत सारे essayist और भी हुए हैं जिनके नाम आप जानते होंगे, ठीक है, तो उनके साथ इनकी कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि ए जी गार्डनर हैं जो उनके अंदर बहुत अच्छी अच्छी सी क्वालिटीज़ देखने को मिलती हैं, ठीक है, all the great qualities of the masters essayist, ठीक है, जैसे कि लाइक बी क्विंसी, इनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे, ठीक है, तो कोई बात नहीं, आपको अभी केवल मास्टर कुछ essayist के नेम लिखने हैं, ठीक है, हेजलेट और लैम्प्स और स्टेवेंसन को तो आप शायद जानते ही होंगे, ठीक है। तो इन सारे कुछ एक यहाँ पर जो भी मास्टर essayist हैं इन सभी के नाम लिख देना और उनके साथ में इनको कंपेयर करना है। उसके बाद में but none of their defects, और साथ ही में ये भी चीज़ बता देना है कि इनकी क्वालिटीज़ तो इनके अंदर दिखती हैं लेकिन इनके जो भी डिफेक्ट्स हैं वो इनके अंदर नहीं दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में कुछ अच्छी बातें कहना तो बनता ही है जब इनके बारे में लिख ही रहे हैं तो, ठीक है, जिससे कि सामने वाला जो भी है पढ़ करके अट्रैक्ट हो। उसके बाद में he never adds too much of embellishment. Embellishment का मतलब ही होता है ऑर्नामेंट। ऑर्नामेंटेशन का यूज़ ये बहुत ज़्यादा नहीं करते हैं अपनी लैंग्वेज लिखते समय कि।
जो भी सिंपल और नॉर्मल सी लैंग्वेज है, ठीक है, जो कि हम आम बोलचाल की भाषा में उस जिसका यूज़ करते हैं, वही वही ये लिखने में भी, एसेस को लिखने में भी यूज़ करते हैं। बहुत ही ज़्यादा ऑर्नामेंटेशंस, ईडियम्स, फ्रेसेस और बहुत ही ज़्यादा जो कठिन कठिन वर्ड्स होते हैं जिसको इंसान समझ ही नहीं पाए, तो इस तरीके के वर्ड्स ये इनके, इनके एसेज में और इनके प्रोज में दिखाई भी नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इसके बाद में फिर आगे क्या बताना है, in the language he never attempts for a great flourish, ये बहुत ही ज़्यादा फ्लोरिशमेंट का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, या बहुत ही ज़्यादा पॉलिशिंग नहीं करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि बहुत ही ज़्यादा लैंग्वेज को पॉलिश कर करके नहीं लिखते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज का यूज़ करते हैं लिटरेचर और एसेज को लिखते टाइम में। उसके बाद में फिर आगे इनके बारे में एक और चीज़ लिखी हुई है कि जो ए जी गार्डनर है इज़ अ मॉडर्न राइटर, ये मॉडर्न राइटर हैं ऑफ अ ग्रेट रेपुटेशन के, ठीक है, एक अच्छी छवि वाले या फिर एक अच्छा जिनका रेपुटेशन बनता है उनके मॉडर्न राइटर हैं, ठीक है। तो मॉडर्न जितने भी इनफॉर्मल वे में लिखते हैं, जितने भी राइटर्स हैं जो कि इनफॉर्मल स्टाइल में लिखते हैं, वो सारे अधिकतर मॉडर्न राइटर्स ही होते हैं। तो इनके बारे में भी आपको यही चीज़ बताना है कि ये मॉडर्न राइटर हैं ऐसा ग्रेट रेपुटेशन वाले, ठीक है। तो आई थिंक कि इतना सफिशियंट होगा। आ, बाकी आप अपनी तरफ से भी ऐड ऑन कर सकते हैं इसको, जो भी लॉन्ग क्वेश्चन है। तो ये ऐसा लॉन्ग क्वेश्चन मैंने आ, नहीं बताया, इनके बारे में थोड़ी चीज़ें बताई हैं, ठीक है। बाकी आप इसकी इनकी तरफ से अलग से ऐड ऑन कर सकते हैं, इनकी जो भी है लाइफ हिस्ट्री से रिलेटेड, इनका born, death, date of born और इनके बारे में बहुत कुछ होता है जो आपकी बुक्स वगैरह में और विकीपीडिया, गूगल वगैरह में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो आप इसको सर्च करिए और इसका एक अच्छा सा लॉन्ग क्वेश्चन बनाइए और इनके बारे में लिखने की ट्राई करिए, ठीक है। यहाँ पर मेरी तरफ से कुछ इनके बारे में था, तो अगर आप चाहें तो इसको, इस लैंग्वेज को यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा सिंपल और इजी लैंग्वेज है। आप चाहें तो इसका भी यूज़ अपने नोट्स बनाने में कर सकते हैं। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा और अच्छा लगता है वीडियो तो थैंक यू भी लिखना मत भूलिएगा, ठीक है। इस वीडियो को शेयर करें जिससे और भी ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके। So thanks for watching this video दोस्तों, थैंक यू वंस अगेन। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जिनके बारे में, जिसके बारे में हम अभी से बता देते हैं कि ए जी गार्डनर का ही एक चैप्टर हम लोग कवर करने वाले हैं, कैसे कवर करने वाले हैं, जिसका नाम है ऑन हैबिट्स, ठीक है। ऑन हैबिट्स को हम लोग नेक्स्ट आने वाले कमिंग वीडियो में कवर अप करने वाले हैं, ठीक है। So thank you once again.